हाँ तो मेरे भाइयों, तैयार हो कुछ बढ़िया सुनने के लिए। मैं जानता हूँ गर्मी बहुत है, मूड खराब है, तो ऐसे में मैं लेके आया हूँ एक बहुत प्यारी सी न्यूज। तो जो कोई भी खड़ा है वो बैठ जाओ, न्यूज सुन के गिर विर मत जाना। 22 may को सुबह 9 बजे संडे को Dragonball super जो आ रहा है ना, वो ऑल डे चलेगा। Dragonball super के हिंदी के बहुत सारे एपिसोड्स लगातार पूरे दिन 22 may को संडे को सुबह 9 बजे से शुरू होंगे। यानी कि 22 may को हम पूरा दिन Dragonball Super Hindi में देख सकते हैं।
इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं।
तो कैसी लगी ये न्यूज़? वीडियो को लाइक करके मुझे बताओ अभी के अभी, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार। इस वीडियो में आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिलेंगे कि Dragonball super कितने बजे आएगा, कितनी बार आएगा और किस किस दिन आएगा, और जिसके पास टीवी नहीं है वो कैसे देखें Dragonball super को। तो नाइन्थ मई यानी कि गोकू डे के दिन कार्टून नेटवर्क ने Dragonball Super Hindi की रिलीज डेट अनाउंस की, जो कि है 22 may सुबह 9 बजे से। मैंने पिछली वीडियो के कमेंट्स में देखा था कि बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे थे, तो उन सभी को मैं कह रहा हूं कि हाँ भाई हाँ, रिपीट टेलीकास्ट आएगा Dragonball super का, शाम को भी आएगा, संडे को भी आएगा, बहुत से रिपीट टेलीकास्ट आएंगे। तो बिल्कुल टेंशन मत लो कि डीबीएस हिंदी सुबह 9 बजे आएगा जब सब लोग स्कूल में होंगे या फिर अपने किसी काम में बिजी होंगे। सुबह 9 बजे की टाइमिंग सुन के मैंने देखा कि काफी फैंस निराश हो गए और उन्हें लगा कि Dragonball super जो है वो सिर्फ 9 बजे ही आ रहा है। अब इससे पहले कि मैं ये सवाल डायरेक्ट अभिषेक सर या Ankur Sir से करता, खुद अभिषेक सर ने ही मुझे मैसेज करके ये बता दिया कि कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। मैं सर के एग्जैक्ट वर्ड्स आप सबको बता रहा हूं, अभी अच्छे से सुनना। तो सर ने सीधा कहा कि ये सिर्फ लॉन्च डे पर बैक टू बैक एपिसोड्स की टाइमिंग है, लॉन्च डे पर फुल डे चलेगा, बहुत सारे एपिसोड्स आएंगे एंड नेक्स्ट डे से रेगुलर स्लॉट्स होंगे। एक EVENING TIME SLOT होगा लगभग 7:30 PM का और एक मॉर्निंग स्लॉट होगा अराउंड 10:30 AM का। तो दोस्तों actual timing Dragonball Super Hindi की होगी शाम लगभग 7:30 बजे और सुबह लगभग 10:30 बजे। जो सुबह फ्री है वो सुबह देखें और शाम वाले शाम को। और जो लॉन्च डे है यानी कि 22 may को, उस दिन तो पूरा दिन सिर्फ डीबीएस चलेगा। और अब मुझे ये कहने की जरूरत नहीं है कि हमें क्या करना है। 22 may को पूरा दिन सबका कार्टून नेटवर्क ऑन होना चाहिए और सब देखेंगे साथ में Dragonball Super Cartoon Network पर। Ankur Sir ने जो ये अपॉर्चुनिटी हम सबको दी है, प्लीज इसे वेस्ट मत करना। 22 may को बहुत मजा आने वाला है। अपना 200% दीजिए दोस्तों कि आप किसी भी तरह टीवी पर कार्टून नेटवर्क में डीबीएस को देखें 22 may को हर हाल में। पहले तो कोशिश करना कि आप हर दिन इसे देख पाएं, बट अगर आप फिर भी इसे नहीं देख सकते हैं डेली तो at least 22 May launch day को इसे अच्छे से पूरा जरूर देखना। और बहुत कोशिश करने के बाद भी अगर आपके पास टाइम नहीं है, बहुत चीजें होती है, कोई एग्जाम के लिए होगा, कोई बैंक वर्क होगा, कुछ भी होगा, अगर आप इसे कभी मिस कर भी देते हैं ना गलती से, तो टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे रिपीट टेलीकास्ट भी लगातार आते ही जाएंगे वीकडेज में। Cartoon Network India and Pogo के programming head Abhishek Dutta sir ने दोस्तों सबके बारे में सोचा है। उन्होंने अपना विजन शेयर किया था रिसेंटली इंडियन किड्स समिट में, जहां पर वो कंटेंट डिस्ट्रीब्यूशन को लेके बहुत सीरियस हैं। सिर्फ छोटे बच्चों के बारे में नहीं सोचा जा रहा है, बल्कि सभी एज ग्रुप्स के लिए अच्छे कंटेंट पर फोकस किया जा रहा है। तो ऐसा तो होने ही नहीं वाला है दोस्तों कि यार भाई मैं फ्री नहीं हूं या मेरे पास टाइम नहीं है Dragonball Super देखने का। हर वक्त कभी ना कभी रिपीट टेलीकास्ट में या जो डेली जो, अ, टेलीकास्ट होगा वीक डेज में, अगर उस दिन नहीं देख पाते हो तो रिपीट टेलीकास्ट भी इसके आएंगे, तो देखने की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी। अब एक और बहुत बड़ा सवाल, अगर आपके पास टीवी नहीं है तो क्या किया जाए? देखो दोस्तों, अगर टीवी नहीं है ना तो जुगाड़ लगाओ, पूरी कोशिश करो, आसपास से देखो, कुछ भी करो, पूरा अपना 100% दो कि आप इसे टीवी पर ही देख पाओ किसी तरह, क्योंकि फोन में एप्स के थ्रू Dragonball Super देखने से कार्टून नेटवर्क को टीआरपी में प्रोग्रेस नहीं मिलेगी। ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल यानी BARC TRP calculate करता है डायरेक्ट सेटअप बॉक्स से। तो प्लीज दोस्तों कोशिश करें कि आप टीवी पर कार्टून नेटवर्क में Dragonball Super को देखें। और अंत में दोस्तों अगर आपने सब कुछ ट्राई कर लिया है, सब कुछ कर लिया, आप लोग पीजी में रहते हैं, आप लोग स्टूडेंट्स हैं, हॉस्टल में रहते हैं, आपके पास अभी बिल्कुल भी कोई जरिया है ही नहीं टीवी में देखने का, सब कुछ ट्राई करने के बाद भी अगर आप इस, आप टीवी में नहीं देख पा रहे हैं ना, then आप मोबाइल ऐप्स में जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनका यूज कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे ऐप्स मिल जाएंगे आपको, जियो टीवी, एयरटेल एक्सट्रीम और, और भी बहुत से ऐप्स हैं प्ले स्टोर पर। ये सब आपको मिल जाएंगे गूगल पर सर्च करने से। और अगर आपको इसमें भी हेल्प चाहिए तो कमेंट्स में मुझे जरूर बताना, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी लेके आ जाऊंगा। हाँ तो भाइयों, मुझे उम्मीद है कि आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे, पूरी तसल्ली हो गई होगी सबको। और अगर अभी भी कोई भी सवाल, कोई भी फीडबैक है आपका तो पूछो यार, कोई भी आपका सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो। और अभिषेक दत्ता सर और Ankur Sir को thanks कहना मत भूलना इतने प्यारे डिसीजन के लिए। कितना मजा आएगा दोस्तों 22 may को संडे को पूरा दिन Dragonball Super Hindi में देखने में। Instagram में जाके यार मुझे फॉलो कर लो, जिस दिन 22 may को आएगा ना उस दिन उसकी फोटोज लेके स्टोरी पोस्ट करना, मुझे टैग करना, साथ में देखेंगे Dragonball Super और साथ में दिखाएंगे अभिषेक सर को, Ankur Sir को, कार्टून नेटवर्क को, सभी वॉइस जो कास्ट है डीबीजी की जो अभी Dragonball Super में आ रही है, सबको दिखाएंगे कि भाई जो आप लोगों ने फैसला लिया, देखो देखो उसको कितना प्यार मिल रहा है, कितना सपोर्ट मिल रहा है। आप लोगों ने गलती नहीं की, आप लोगों ने तो इतिहास बना दिया है यहाँ पर इस चीज को वापस लेके आके। हम सभी लोग आने वाली पूरी जिंदगी तक इस चीज को याद रखेंगे कि कैसे Dragonball Super के बारे में वीडियोस बनाया करते थे, Dragonball super जो था वो खत्म हो गया था इंडिया में, आता ही नहीं था। फिर उसके शो जो थे जापान में शुरू हो गए थे, उसको हम सब लोगों ने साथ में देखा, टूर्नामेंट ऑफ पावर साथ में देखा, इतनी हाइप बनी, उसके बाद इतनी फैन फॉलोइंग हुई, इतनी ज्यादा इंडिया में डिमांड बनी Dragonball super की। फिर अचानक से Ankur Sir आ गए मसीहा बन के और उन्होंने सुना इस बात को और लेके गए ऊपर अथॉरिटीज तक, और एक्चुअल में डंके की चोट पर उन्होंने सच में लेके भी आ गए Dragonball super को, और अब ये हो भी रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं दोस्तों, 22nd में बहुत बड़ा हिस्टोरिकल डे होने वाला है हम सभी के लिए, हम सभी ड्रैगन बॉल फैंस के लिए, हम सभी एनिमे फैंस के लिए, सारी एनिमे कम्युनिटी के लिए जो इंडिया में वेट कर रही है एनिमे का आने का। तो 22nd may को अपनी एक्साइटमेंट, अपना प्यार जरूर शेयर करना, Ankur Sir को टैग करके, अभिषेक सर को टैग करके, सारे वॉइस जो कास्ट है, नेशमा मैम जो हो गए, राजेश कावा सर जो है, सभी को टैग करके अपनी एक्साइटमेंट और प्यार जरूर शो करना उस दिन। तो I hope ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, लाइक जरूर करना। मैं मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, सादर प्रणाम।